बाबा विश्वनाथ की नगरी में बनाए जा रहे काशी विश्वनाथ कॉरीडोर को देश के प्रधानमंत्री और स्थानीय सांसद नरेंद्र मोदी का ड्रीम प्रोजेक्ट माना जाता है, जिसे पूरा करने के लिए प्रदेश की योगी सरकार से लेकर वाराणसी के स्थानीय प्रशासन तक सबने एड़ी चोटी का जोड़ लगा रखा है। लेकिन आजकल यहां के लोग चोरों से बहुत परेशान हो गए हैं। कॉरिडोर अभी बनकर तैयार नहीं हुआ है, लेकिन चोरों की नजर यहां के मंदिरों पर पड़ गई है। स्थानीय लोगों की माने तो ध्वस्तीकरण के दौरान मकानों के बीच से निकले प्राचीन मंदिरों में शुरू हुआ चोरी का सिलसिला लगातार जारी है। चोरों ने अब की बार निशाना बनाया है ब्रह्मेश्वर महादेव को, जो विश्वनाथ कॉरिडोर के अंतर्गत आता है। ब्रह्मेश्वर महादेव मंदिर से जुड़ी महालक्ष्मी शुक्ला आरोप लगा रही हैं कि चोरों ने मंदिर से पीतल का दरवाजा और अन्य सामग्री गायब कर दी है। वो ये भी कह रही हैं कि ऐसा चोरों ने पहली बार नहीं किया है। मंदिर से जुड़े लोगों ने घटना की शिकायत चौक थाने में की है, लेकिन आपको बता दें कि हाल के दिनों में कॉरिडोर के अंतर्गत आने वाले मंदिरों में चोरी की ये कोई पहली घटना नहीं है। दरअसल ध्वस्तीकरण के दौरान विश्वनाथ मंदिर के आसपास दर्जनों की संख्या में छोटे बड़े प्राचीन मंदिर मिले थे, जहां चोरी की वारदातें लगातार हो रही है। ये हाल तब है जब काशी विश्वनाथ मंदिर के आसपास सुरक्षा के लिहाज से सख्त पहरा रहता है। स्थानीय पुलिस, पीएसी और सीआरपीएफ के जवान तीन चरणों में 24 घंटे मंदिर की हिफाजत करते हैं। ब्रह्मेश्वर महादेव मंदिर से जुड़े लोगों के बयान सुनिए।
चार मार्च को पहली चोरी हमारे मंदिर में हुई, जिसमें अर्घा है, पीतल का जो है कि घंटी है, लक्ष्मी गणेश जी हैं और एक कमंडल था जिसमें सारा पूजा का सामग्री था। फिर वो कंप्लेन हम एसडीएम साहब से किए, जिसमें वो लोग सुनवाई कुछ भी नहीं किए और आए भी लोग देखे, लेकिन देख के चले गए। उसके बाद देखिए आज ये दूसरी बार ऐसा हुआ है कि हमारे मंदिर का एक गेट, इधर का गेट हमारा देखिए चोरी हो गया और ये एक गेट अभी ये बचा हुआ है। बस हम यही कहते हैं, प्रशासन से हमें यही शिकायत है कि जिन मंदिरों को हम लोग इतने दिनों से सुरक्षित रख करके पूजा पाठ सब कर रहे थे, आज उनके हवाले करके ये हमें क्या मिला है कि देखिए चोरी चमारी दिन दहाड़े हो रहा है, इसकी कोई सुनवाई नहीं, कोई सुरक्षा व्यवस्था नहीं है।
ये तो मंदिर प्रशासन की जिम्मेदारी है, इसलिए कि हमने जब मकान बेचा था उसके पहले कमिश्नर साहब और यहाँ के विशाल सिंह जो कार्यपाल अधिकारी हैं, उन्होंने कहा रहा कि आप सारा सामान मंदिर में जस का तस छोड़ दीजिए, एक भी सामान आपका चोरी नहीं होगा। जैसे इस, इसके पहले चार मार्च को हमारे मंदिर के अंदर से सारा सामान चोरी हुआ और कल रात तीस मई को, कल रात को फिर एक पीतल का दरवाज़ा भी चोरी हो गया और सारे सामान चोरी हुए हैं हमारे, जो अर्घा था और नागेश्वर थे और दुनिया भर का गणेश जी, सरस्वती जी और लक्ष्मी जी सब पीतल के मंदिर के सब बने रहे, उसका आसन था पीतल का, घंटी थी, सब सारे चीज़ चोरी हो गई हैं। लेकिन प्रशासन कान में जो है रुई डाल के बैठा हुआ है, कोई सुनवाई नहीं हो रही है।